दोस्तों आज का वीडियो है OBS screen recorder studio के बारे में। ये क्या काम का है मैं आपको बता देता हूँ। OBS studio एक free screen recorder है जिससे आप अपने कंप्यूटर की स्क्रीन बहुत ही अच्छे से रिकॉर्ड कर सकते हैं। साथ ही में रिकॉर्ड करते करते अगर आपको वेब कैमरा का लाइव इमेज कैप्चर भी करना है, I mean video capture करना है, तो आप वो भी कर सकते हैं इस OBS studio software की मदद से। इसके बारे में डिटेल में जानकारी आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिएगा, नहीं इंटरेस्टेड हो तो स्किप कीजिएगा। सीधी बात, नो बकवास। मैं सतीश Real Tutorial चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं खास। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये जानते हैं कि हमारे कंप्यूटर में हम OBS studio software कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल करेंगे। आपको करना क्या है, आपको क्रोम ब्राउजर में गूगल पे आना है और यहाँ पे सर्च करना है OBS studio, जो कि मैंने यहाँ पे सर्च किया है, आपको दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे आप देख पाओगे एक वेबसाइट आ रही है obsproject.com। इस वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आप आओगे obsproject.com website पे, यहाँ पे आपको दिख रहा है विंडोज़, मैक ओएस और लिनक्स। आपकी जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके लिए आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल मैं विंडोज़ के लिए डाउनलोड कर रहा हूँ। विंडोज़ पे मैं क्लिक करूँगा, जैसे मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे लेफ्ट बॉटम कॉर्नर में आपको ये डाउनलोड होते हुए दिखाई देगा। लगभग 112 एमबी का ये सॉफ्टवेयर है। इसे डाउनलोड करने के बाद आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल करना है। मेरे पास ऑलरेडी ये इंस्टॉल है, लेकिन मैंने आपको बताया कि भाई डाउनलोड कहाँ से करना है, आपका बेसिकली ये डाउट हो सकता है। अब मेरे पास ऑलरेडी ये डाउनलोड और इंस्टॉल है, तो मैं सर्च में टाइप करूँगा OBS, दिखाई दे रहा है नीचे OBS type करूँगा, ये रहा OBS studio, right. तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। जैसे आप क्लिक करोगे ये पहली बार कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। अब यहाँ पे मैं जो भी बोल रहा हूँ उसकी वजह से नीचे आपको दिखाई दे रहा है ये माइक डिटेक्ट हो रहा है, राइट। और माइक डिटेक्ट हो रहा है, मेरे माइक डिटेक्ट होके यहाँ पे उसको दिखा रहा है कि भाई आप कुछ बोल रहे हो, सुनाई दे रहा है, राइट। लेकिन फिलहाल हमें क्या करना है, इसमें ScreenRecording करनी है। हमारा वेब कैमरा अगर लगा हुआ है, मतलब आप लैपटॉप पे बैठे हो तो लैपटॉप में तो इनबिल्ट वेब कैमरा होता ही है, तो उससे आप स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं कैमरे के साथ, मतलब पीसी का स्क्रीन, लैपटॉप का स्क्रीन भी रिकॉर्ड हो और साथ में आपका कैमरा भी दिखाई दे साइड में छोटा सा। तो चलिए इसे प्रैक्टिकली करके देखते हैं। तो यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले कुछ सेटिंग्स आपको यहाँ पे याद रखनी है। पहले तो आपको करना है यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक, यहाँ पे दिखाई दे रहा है प्लस ऐड, ओके। सो मैं प्लस बटन पे क्लिक कर रहा हूँ और जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलते हैं बहुत सारे, उसमें हमें सेलेक्ट करना है display capture, right. Display capture पे क्लिक करते ही आपके सामने स्क्रीन आएगी। यहाँ पे वो बोल रहा है कि नया डिस्प्ले कैप्चर क्रिएट करना है। यस ऑफ कोर्स हमने एग्जिस्टिंग कुछ, अ, यहाँ पे ऐड ही नहीं किया है, पहली बार इंस्टॉल किया है, तो क्रिएट न्यू पे जाएंगे हम और यहाँ पे डिस्प्ले कैप्चर नाम रखना है या माई स्क्रीन, आप जो भी नाम रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। यहाँ पे जो भी नाम रखना है रखिए और यहाँ पे इसे ओके कीजिए। देखिए क्रिएट न्यू पे क्लिक करके डिस्प्ले कैप्चर, उसके बाद आपको करना है यहाँ पे ओके। तो जैसे आप ओके करोगे यहाँ पे वो पूछेगा कि भाई आपका जो स्क्रीन है वो इस तरह से दिखाई देगा, ये स्क्रीन के अंदर स्क्रीन, स्क्रीन के अंदर स्क्रीन ऐसे आएगा, क्योंकि अभी ये वैसे प्री हो रहा है। और उसका जो डिस्प्ले रेजोल्यूशन है वो यहाँ पे आ रहा है कि भाई इसका डिस्प्ले रेजोल्यूशन वो बता रहा है 1920 बाय 1080 और यही होना चाहिए। अगर आपके इसमें ये नहीं आ रहा है, ये, ये वाइड स्क्रीन रेशियो है, बेसिकली वाइड स्क्रीन रेशियो मतलब 16 रेस टू नाइन ये रेशियो रहता है। तो ये वाइड स्क्रीन रेशियो अगर आपके इसमें नहीं आता है तो क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। पहले इसे ओके कीजिए। ओके करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ करना क्या है। इसे मिनिमाइज़ कीजिए एक मिनट के लिए, इसे भी मिनिमाइज़ करते हैं और डेस्कटॉप के ऊपर राइट क्लिक कीजिए और डिस्प्ले सेटिंग में जाइए। डेस्कटॉप के ऊपर राइट क्लिक, डिस्प्ले सेटिंग्स, देखिए कहाँ पे जा रहा हूँ मैं। डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है, देखिए डिस्प्ले रेजोल्यूशन। आपका मॉनिटर एचडी है तो वहाँ पे 1080 रिकमेंडेड ही करेगा, लेकिन अगर आपका मॉनिटर एचडी नहीं है, पुराना मॉनिटर है, तो उस टाइम पे आप ये वाला रेजोल्यूशन रख सकते हैं एक तो, क्योंकि ये भी सिक्सटीन रेस टू नाइन के रेशियो में ही होता है, वाइड स्क्रीन रेशियो में ही होता है। ये भी 720 जो यूट्यूब पे वीडियो बनते हैं, अपलोड होते हैं, ये इसी रेशियो में होते हैं, one two eight zero seven twenty, या फिर आप ये वाला ले सकते हैं one three six six seven sixty eight, right. या फिर सिक्सटीन नाइन रेशियो आप गूगल पे सर्च कीजिए, जो भी है वो आप यहाँ पे ले सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं ये रिकमेंड करूँगा और ये रेशियो रखिए आपके स्क्रीन का। जब आप OBS studio में आओगे तो वो भी वही बताएगा कि भाई ये स्क्रीन रिकॉर्ड होगी। अब हमने स्क्रीन तो ऐड की, स्क्रीन रिकॉर्ड हो जाएगी। अगर मैं यहाँ पे स्टार्ट रिकॉर्डिंग बटन पे क्लिक करूँगा, राइट साइड में देखिए स्टार्ट रिकॉर्डिंग बटन है, दिखाई दे रहा है। रिकॉर्डिंग स्टार्ट नहीं करना है, लेकिन मुझे कैमरा भी ऐड करना है। मैं चाहता हूँ मेरा कैमरा यहाँ पे छोटा दिखाई दे स्क्रीन के ऊपर, तो मैं फिर से यहाँ पे जाऊँगा। ये जो ऐड बटन दिखाई दे रहा है ना, फोकस करता हूँ मैं कहाँ पे ऐड बटन, राइट, अभी आपको दिखाई दे रहा होगा। तो अब ऐड बटन पे क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे आना है video capture device. Look at there, क्या नाम है, वीडियो कैप्चर डिवाइस। यहाँ पे क्लिक कीजिए वीडियो कैप्चर डिवाइस पे। जैसे आप क्लिक करोगे ये पूछेगा कि भाई आपको नया डिवाइस तैयार करना है, क्योंकि हमने एग्जिस्टिंग तो कुछ ऐड नहीं किया है। यस, यहाँ पे आप उसका नाम दे सकते हैं वीडियो कैप्चर डिवाइस का, माई वेब कैम वगैरह कुछ भी नाम दे सकते हैं। और ओके बटन पे क्लिक कीजिए। जैसे आप ओके करोगे एक स्क्रीन आएगी और उसमें आपका कैमरा जो भी कनेक्टेड है वो दिखाई देगा। जैसे अभी आपको मैं दिखाई दे रहा हूँ और मेरा जो कैमरा है वो कनेक्टेड है इसके साथ। अगर आपका लैपटॉप है तो डायरेक्टली डिस्प्ले होगा लैपटॉप। मैंने तो वेब कैमरा लगाया, मैं डेस्कटॉप पे काम कर रहा हूँ और मैं कंफर्टेबल समझता हूँ डेस्कटॉप पे काम करना। तो बेसिकली आपको यहाँ पे ये दिखाई देगा कि भाई आपका कौन सा कैमरा है, नीचे देखिए, राइट। यहाँ पे अगर आप ये कैमरा नहीं रखना चाहते तो आप ऐसे OBS का virtual camera आ जाएगा, उसमें कुछ नहीं आएगा, बट एक विंडो आ जाएगी। लेकिन मुझे यही कैमरा चाहिए जो मेरा कनेक्टेड है अभी और उसकी वजह से मैं अभी वहाँ पे दिखाई दे रहा हूँ। कॉन्फ़िगर वीडियो भी ऑप्शन है इसमें, ये इंटरेस्टिंग ऑप्शन दिया है इन्होंने कि भाई इसमें आप क्या करना चाहते हैं, इसका ब्राइटनेस वीडियो का कम ज़्यादा करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। देखिए ब्राइटनेस ओ हुआ, यहाँ पे डार्क मत कीजिए, बिल्कुल दिखाई नहीं देगा, गायब हो जाऊँगा मैं, राइट। यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट ऑप्शन भी दिया है इस तरह से, बट इसकी ज़रूरत नहीं होती, डिफ़ॉल्ट आप रखेंगे तो that's enough. Like यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए, आप कर सकते हैं ट्राई। कैमरा कंट्रोल भी है, कैमरा कंट्रोल में आप जूम कर सकते हैं, इंटरेस्टिंग है। देखिए आप इसे जूम करके रखिए, इतना जूमिंग आपको चाहिए रख सकते हैं, आपको इतना जूमिंग चाहिए कम कीजिए। यहाँ पे पैन भी दिया है आपको, ये थोड़ा सा राइट में पैन करना है, देखिए राइट में कैमरा थोड़ा सा राइट में शिफ्ट करना है, थोड़ा सा लेफ्ट में शिफ्ट करना है या डिफॉल्ट रखना है, वो आपके ऊपर है। तो ये भी आप राइट लेफ्ट करके यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए, ओके कीजिए। ये कॉन्फ़िगर वीडियो करके ये जो ऑप्शन है उस पर मैंने क्लिक किया।
डीएक्टिवेट करना है तो कर सकते हैं, फिलहाल रहने दो, डीएक्टिवेट नहीं करना है, एक्टिवेट करना है फिलहाल। तो हम इसे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे ये विंडो छोटी सी आ रही है, हम इसकी साइज़ इतना रखना चाहते हैं और इसको मैं ऊपर रखना चाहता हूँ। जहाँ पे भी आप रखना चाहते हैं, आपको लगता है कि यार नीचे रखना है नीचे बॉटम में, ऊपर रखना है ऊपर बॉटम में। यहाँ पे अगर आप कोई ऑप्शंस एक्सेस कर पा कर रहे हैं तो इन्हें इस कैमरे को आप ऊपर रखो, क्योंकि ये स्क्रीन के साथ रिकॉर्डिंग होने वाला है, स्क्रीन पे आने वाला है, राइट। अब चलो ये मैंने पूरा सेटिंग कर लिया। उसके बाद क्या सेटिंग होती है रिकॉर्डिंग से रिलेटेड, वो मैं आपको बता रहा हूँ, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। अब आपको यहाँ पे एक सेटिंग्स में जानी है। ये ये जो ऑप्शन है ना सेटिंग्स, देखिए सेटिंग्स ऑप्शंस में मैं क्लिक कर रहा हूँ। सेटिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ऐसी वैसी सेटिंग तो आपको बहुत सारी आती है, लेकिन मैं जो सेटिंग्स बता रहा हूँ वो देखिए। हम OBS की सेटिंग सीख रहे हैं। सेटिंग्स में जाते हैं और सेटिंग्स में आउटपुट में क्लिक करके, ये आउटपुट जो दिखाई दे रहा है ना, आउटपुट में हम क्लिक करेंगे और आउटपुट में वो पूछ रहा है कि भाई इसमें क्या चाहिए, कैसे चाहिए। ये video bit rate twenty two thousand five hundred K B P S है। इसके अलावा आप बढ़ाना चाहते हैं, उसको कम करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन मैं डिफ़ॉल्ट रख रहा हूँ फिलहाल। और ये वीडियो बिट रेट डिफ़ॉल्ट रख रहा हूँ, अगर आपको हायर क्वालिटी चाहिए तो आप बढ़ा भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है रिकॉर्डिंग फॉर्मेट कौन सा आएगा, एम के वी आएगा, और मैं रिकमेंड करूँगा इसे एम के वी रहने दें। यहाँ पे आप एम पी फोर कर सकते हैं, लेकिन इन्होंने सजेस्ट भी किया है कि रिकॉर्डिंग एम पी फोर, यहाँ पे देखिए मैं अगर एम पी फोर करता हूँ तो यहाँ पे वो बोल रहा है कि एम पी फोर और एम ओ वी ये अनरिकवरेबल फाइल होगी। तो इससे अच्छा आप क्या करो, इसे एम के वी रखो, ये रिकमेंड करता है। ये देखिए एम के वी रखो और वीडियो क्रिएट होने के बाद रिमिक्स करो। रिमिक्स कैसे होता है मैं आपको दिखाऊंगा। फिलहाल इसे हम एम के वी रख देते हैं एज it is. इसमें ये सेटिंग्स में याद रखिए एम के वी यहाँ पे रहना चाहिए। और ये recording quality same as stream, जो लाइव स्ट्रीम लेंगे उससे रिलेटेड ये क्वालिटी रहनी चाहिए। तो आउटपुट में हमें यहाँ पे ये सेटिंग्स करनी है। उसके बाद वीडियो पे क्लिक कीजिए और वीडियो में यहाँ पे आउटपुट स्केल जो होगा ना रिजोल्यूशन, वो भी वही रहेगा जो ऊपर का है। ऊपर का बेस रिजोल्यूशन जो है one nine two zero one zero eight zero है, राइट। तो नीचे भी वही रहना चाहिए। यहाँ पे क्या होता है, कई बार ये सिलेक्ट हो जाता है आ, कम रिजोल्यूशन इस तरह से, तो आपका जो वीडियो क्वालिटी वो ब्लर आ सकता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ का ध्यान दीजिए, मैं फोकस भी कर रहा हूँ। ऊपर जो दिख रहा है बेस कैनवास रिजोल्यूशन, वही आपको नीचे आउटपुट रिजोल्यूशन में होना चाहिए गाइज। तो यही मैं कर रहा हूँ, राइट। ये आउटपुट यहाँ पे वीडियो में क्या करना है, आउटपुट में क्या करना है मैंने आपको बताया। और एक चीज़ हॉट कीज़ हम सेट कर लेते हैं। हॉट कीज़ में क्या होता है कि भाई स्टार्ट रिकॉर्डिंग में क्या हॉट कीज़ देना चाहते हैं आप। मैं चाहता हूं कि कंट्रोल क्यू बटन से ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो, तो मैंने कंट्रोल क्यू प्रेस किया और कंट्रोल शिफ्ट क्यू बटन से रिकॉर्डिंग स्टॉप हो। ये देखिए मैंने ये दो कीज़ ऐड कर दी यहाँ पे, control Q control shift Q, right. मैं ये शॉर्टकट की से रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकता हूँ और रिकॉर्डिंग ये शॉर्टकट कीज नहीं चाहिए तो यहाँ पे डिलीट बटन दिया है, रीसेट वगैरह कर सकते हैं। फिलहाल तो अप्लाई कर देते हैं इन्हें।
और ओके कर देते हैं। अगर मैं अभी कंट्रोल क्यू बटन प्रेस करूंगा तो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। कंट्रोल क्यू जैसे ही प्रेस करूंगा और कंट्रोल शिफ्ट क्यू प्रेस करूंगा तो रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाएगी। मैं आपको डेमो दिखा देता हूँ। यहाँ पे स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे ध्यान दीजिए, राइट बॉटम कॉर्नर में जो है ना स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे ध्यान दीजिए। कंट्रोल क्यू बटन प्रेस करता हूँ, देखिए वहाँ पे क्या आ रहा है, स्टॉप रिकॉर्डिंग बटन क्या आ रहा है अभी, देखिए स्टॉप रिकॉर्डिंग आ रहा है। अब मैं कंट्रोल शिफ्ट क्यू करता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट क्यू, तो रिकॉर्डिंग स्टॉप हो गया। जैसे ये देखिए अभी स्टार्ट रिकॉर्डिंग वर्ड आ रहा है फिर से, क्योंकि यहाँ पे जैसे मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट करूँगा यहाँ पे एक रेड डॉट आ जाएगा, राइट। तो चलिए मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट करके ScreenRecording करके अभी आपको दिखाता हूँ। स्टार्ट रिकॉर्डिंग बटन पे मैं क्लिक करूँ, सब कुछ हमने सेटअप कर लिया, कैमरा वगैरह, कैमरा मैंने टॉप कॉर्नर में रखा है, जैसे मैं यहाँ पे दिखाई दे रहा हूँ आपको, राइट। तो इसको बॉटम में रखना तो बॉटम में, what ever like आपको जो चाहिए हो। स्टार्ट रिकॉर्डिंग बटन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी, इसे मैं मिनिमाइज करता हूँ। अब मैं आपको दिखाता हूँ, मैं पहले स्टार्ट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ, उसके बाद माउस पॉइंटर यहाँ पे लेके जा रहा हूँ, टीम व्यूअर पे यहाँ पे मैं फोकस करना चाहता हूँ, सपोज इस पे फोकस करना चाहता हूँ, तो जो भी फोकस है आप कर सकते हैं, आपको जो भी चीज़ें दिखानी है आप दिखा सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे विजिट कर रहा हूँ ये वेबसाइट, जैसे एक वेबसाइट विजिट कर लेते हैं लर्नमोप्रो डॉट कॉम, और आपको दिखाई देगा यहाँ पे डायरेक्टली हम लर्नमोप्रो डॉट कॉम पे आ चुके हैं। व्यू ऑल कोर्सेज पे क्लिक करो तो ये सारी चीज़ें जो मैं कर रहा हूँ ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे रिकॉर्ड होगी, ईच एंड एवरी स्टेप। ये देखिए A to Z YouTube guide course, आपको ये सारी के सारे, जैसे मैं माउस घुमाऊंगा इसके ऊपर जो भी चीज़ मैं फोकस करना चाहूँगा। अच्छा, इस वेबसाइट के बारे में मैं बताना चाहूँगा, ये हमारी वेबसाइट है जहाँ पे आपको ढेर सारे कंप्यूटर कोर्सेज घर बैठे बैठे सीखने मिल जाते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो आईएसओ सर्टिफिकेट के साथ कुछ घर बैठे बैठे सीखना तो कर सकते हैं इनरोल हमारा यूट्यूब guide कोर्स, हमारा एक्सेल कोर्स, हमारा कंप्यूटर हार्डवेयर कोर्स, ये देखिए फुल प्रैक्टिकल के साथ है और बहुत ही कम फीस के साथ ये पे अवेलेबल है और कुछ डिस्काउंट कूपन कोड भी अवेलेबल है। इस वेबसाइट के ऊपर जरूर चेक कीजिए, डिस्काउंट कूपन कोड के साथ ये वेबसाइट है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है। एडवर्टाइज खत्म, रिकॉर्डिंग स्टॉप करते हैं। ये रिकॉर्डिंग चालू है कि नहीं कैसे पता चलेगा अभी भी, तो नीचे देखिए ये OBS के ऊपर ये जो रेड डॉट आ रहा है ना, इससे आपको पता चलेगा कि रिकॉर्डिंग चालू है। और रिकॉर्डिंग के दौरान अगर कोई चीज़ जूम करनी, जैसे, जैसे मैं आपको ये M S Access course in Hindi zoom करके दिखा रहा हूँ, तो आप यहाँ से ये देखिए कैसे जूम हो रहा है। तो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ, इसके लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ ये वाला ऑप्शंस, इसे मैं मिनिमाइज कर देता हूँ और वो ऑप्शंस बता देता हूँ। ये वाला ऑप्शंस मैग्नीफायर, ये मैग्नीफायर आया कैसे, विंडोज और प्लस बटन कीबोर्ड पे आप प्रेस कीजिए, window plus, window plus plus plus, window minus minus minus, window plus plus plus, window minus. देखिए विंडो और प्लस से ये जूम इन जूम आउट इस तरह से। विंडो प्लस है, याद रखिए कीबोर्ड पे जो विंडोज कीज रहता है उसके बाद plus button, Windows minus button, zoom in zoom out होता है। अब ये जूम इन जूम आउट मेरे माउस पॉइंटर पे हो रहा है, यानी कि मैं दिस पीसी पे माउस पॉइंटर लेके जाऊँ, जूम इन, देखिए माउस पॉइंटर हो रहा है। मैं माउस पॉइंटर इधर बॉटम में रखूँ, राइट बॉटम कॉर्नर में, ये देखिए zoom in, right, zoom in zoom out, Windows minus. इसकी वजह से हो रहा है क्योंकि यहाँ पे मैंने सेटिंग भी की है। यहाँ पे आपको सेटिंग्स में जाना है, ये देखिए ये जो सेटिंग्स ऑप्शन है मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। सेटिंग ऑप्शन में गो टू सेटिंग्स में आपको जाना है। गो टू सेटिंग्स में यहाँ पे आपको करना क्या है, देखिए नीचे आना है, यहाँ पे फुल स्क्रीन एक रखना है, एक तो ऑप्शन रखना है ये मैग्नीफायर के लिए फुल स्क्रीन, और माउस पॉइंटर चेक रहना चाहिए, बाकी ऑप्शन चेक नहीं रहना चाहिए इसमें से। इसमें क्या है कि आपको कीबोर्ड फोकस नहीं करना है, टेक्स्ट कर्सर नहीं, नरेटर कर्सर नहीं है, माउस पॉइंटर ही फोकस करना है। तो ये मैंने किया है यहाँ पे, और इसी की वजह से ये प्रॉपरली मैं जहाँ पे जूम कर रहा हूँ, माउस लेके जा रहा हूँ, वहाँ पे जूम हो रहा है। तो एक चीज़ रिकॉर्डिंग के टाइम पे बहुत लोगों को पता नहीं रहती, ये आप कीजिएगा, आपकी रिकॉर्डिंग अच्छी हो जाएगी, जैसे मैं हमेशा करता हूँ, राइट। क्योंकि बहुत सारे लोग मोबाइल में देखते हैं, मुझे पता है, तो उनको मैं हमेशा जूम करके दिखाता हूँ। तो अभी मुझे रिकॉर्डिंग स्टॉप करनी तो यहाँ पे स्टॉप रिकॉर्डिंग आ रहा है, या फिर मैं कंट्रोल शिफ्ट क्यू बटन भी प्रेस कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने शॉर्टकट की दे दी है।
ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का वीडियो पसंद आया है तो एक रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर देना। साथ ही में चैनल पे नए मेहमान हो तो चाय पी के जाइएगा, नहीं मजाक कर रहा हूँ, चाय नहीं पीना है। नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया है और बेल आइकॉन भी दिया है, उस पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और आप कंप्यूटर में स्मार्ट बने। दूसरी चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ आपको समझ में आ रहा है, तो आपको एक बार मेरी वेबसाइट ज़रूर चेक करनी चाहिए, जो कि डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया आपके लिए। आप उस लिंक पे क्लिक कीजिए और मेरे वेबसाइट पे जो कोर्सेज चल रहे हैं, जहाँ पे आईएसओ सर्टिफिकेट कोर्सेज आपको अवेलेबल है, आपके लिए अवेलेबल है स्पेशली, तो आप ज़रूर चेक करेंगे, ये उम्मीद है आपसे। फिलहाल तो आगे बढ़ते आगे के टॉपिक की तरफ।
अब ये रिकॉर्डिंग गई कहाँ, ये आपका सवाल रहेगा। तो मेरा जवाब रहेगा कि भाई फाइल में जाओ। कहाँ पे जाओ, फाइल में। और फाइल में जाकर ये देखिए शो रिकॉर्डिंग्स करके एक ऑप्शन आ रहा है। शो रिकॉर्डिंग्स में जाइए और रिकॉर्डिंग्स में आपको बहुत सारी रिकॉर्डिंग मिलेगी। यहाँ पे लास्ट रिकॉर्डिंग हमारी रहेगी, कहाँ पे गई, ये OBS studio की लास्ट रिकॉर्डिंग हमारी रहेगी। ये OBS की एमकेवी फाइल है ना, बाकी की दूसरी रिकॉर्डिंग है मेरे हार्डवेयर कोर्स की वगैरह, वो भी इसी में डाली हमने। लेकिन यहाँ पे हमारी ये लास्ट रिकॉर्डिंग है एमकेवी फाइल। यहाँ पे आप देख सकते हैं आज की तारीख है बारह बारह तीन दिखाई दे रहे हैं ना, 2022, ये है बारह तीन दो हज़ार बाईस। और ये सुबह रिकॉर्ड किया था मैंने टेन थर्टी वन को स्टार्ट किया था। तो इसे मैं डबल क्लिक करके मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, now you can see कि ये रिकॉर्ड हो चुका है, पूरा का पूरा, पूरा का पूरा रिकॉर्ड हो चुका है, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैमरा भी ऊपर दिखाई दे रहा है मेरा, और यहाँ पे माउस का जो पॉइंट मैंने बताया था, पूरी की पूरी रिकॉर्डिंग हो चुकी है। अब बारी है कि इसको हम रिमिक्स करें, तो मैं इस रिकॉर्डिंग को क्लोज कर देता हूँ। रिमिक्स कैसे करना है रिकॉर्डिंग को मैं बताता हूँ। हम OBS में रहेंगे, फाइल में जाएंगे और रिमिक्स करके फाइल में देखिए रिमिक्स रिकॉर्डिंग, रिमिक्स क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पे वो बोल रहा है कि OBS recording आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लो, यहाँ पे क्लिक करो। ये देखिए ये छोटा सा ऑप्शन जो दिख रहा है ना डॉट वाला, इस पर क्लिक करना है आपको। आपकी रिकॉर्डिंग सेलेक्ट करनी है आज की। ये रही हमारी आज की रिकॉर्डिंग बारह तीन दो हज़ार बाईस, डेट के हिसाब से दस इकतीस को रिकॉर्डिंग स्टार्ट किया। तो ओपन करेंगे, ओपन किया हमने इधर रिकॉर्डिंग और वो एम पी फोर में कन्वर्ट होगी। वो बोल रहा है टारगेटेड फाइल कौन सी बनेगी, एम पी फोर, यस ऑफकोर्स बनानी है। रिमुक्स क्या करना है इसको, रिमुक्स, ये देगा रिकॉर्डिंग रिमुक्स सक्सेसफुली। अब आप फाइल में जाओ, अगेन शो रिकॉर्डिंग्स करो। शो रिकॉर्डिंग करोगे तो यहाँ पे देखोगे आप वही फाइल अभी बन चुकी है एम पी फोर में। तो एम पी फोर, ये देखिए एक्सटेंशन एम पी फोर। तो इस तरह से आप रिकॉर्डिंग को रिमूव भी कर सकते हैं, एम पी फोर में कन्वर्ट भी कर सकते हैं। डेफिनेटली आपको ये आइडिया आ चुका होगा कि भाई OBS studio recording के लिए कैसे यूज़ किया जाता है, आप कैसे यहाँ पे ScreenRecording एडजस्ट करते हैं, कैसे ScreenRecording ऐड करनी होती है, शॉर्टकट कीज़ कैसे असाइन करनी होती है, सेटिंग क्या-क्या करनी रहती है, मैंने सारी चीज़ें बताई है आपको दोस्तों। डेफिनेटली।
सो, कैसे लगा दोस्तों ये ScreenRecording का सॉफ्टवेयर, OBS software कैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है, कैसे इसमें रिकॉर्डिंग करते हैं, कैसे आप अपना लाइव कैमरे का वीडियो भी कैप्चर कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने स्टेप बाय स्टेप बताई है। क्या क्या सेटिंग करनी है, क्या क्या नहीं करनी है। नहीं करनी वो तो मैंने बताया नहीं, लेकिन जो जो करनी है वो मैंने बता दिया। ज़रूर कीजिए इसकी प्रैक्टिस। मुझे बता दीजिए कमेंट सेक्शन में कैसा लगा आज का वीडियो। लाइक शेयर कमेंट सब कुछ कीजिए, जितनी भी चीज़ें डिस्क्रिप्शन में मेरे सारे चैनल्स और वेबसाइट की लिंक ज़रूर चेक कीजिएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो मुझसे और सीखना तो सीखिए ना यार, free में है। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए चैनल्स की लिंक में सभी वीडियोस free है, ज़रूर चेक कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.